Seven steps around the fire Mahesh Dattani ji द्वारा लिखा एक स्टेज नाटक है। यह नाटक हिजड़ों के जीवन पर आधारित है, जो हमारे समाज में घृणा की दृष्टि से देखे जाते हैं। नाटक की कहानी एक हिजड़े की हत्या के इर्द गिर्द घूमती है और उस हिजड़े का नाम है कमला। नाटक के अगर मुख्य कलाकारों की बात करें तो उमा, सुरेश, मनस्वामी, अनारकली, चंपा और कमला इत्यादि हैं। और दूसरे सहायक कलाकारों में सलीम, श्रीमान शर्मा जी और उनका पुत्र यानी बेटा सुब्रमण्यम उर्फ सुब्बू और कमला इत्यादि के नाम लिए जा सकते हैं। दोस्तों, जो उमा राव हैं, उमा राव बेंगलौर विश्वविद्यालय के उपकुलपति की पुत्री यानी बेटी हैं और सुरेश की ब्याही हुई हैं, यानी कि सुरेश की पत्नी हैं, जो पुलिस अधीक्षक हैं और उनके पिता पुलिस कमिश्नर हैं। दोस्तों, उमा राव स्वयं विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र की प्रवक्ता हैं और एक ऐसे विषय में पीएचडी कर रही हैं जिसका संबंध हिजड़े और उनके प्रति की जाने वाली हिंसा से है। और मन स्वामी एक कांस्टेबल हैं जो हमेशा उमा राव के साथ दिखाई देते हैं ताकि वह किसी परेशानी में ना पड़ जाएं। उमा राव और सुरेश की कोई संतान नहीं है और उमा का विचार है कि उनके माता-पिता ने उनके विवाह के अवसर पर हिजड़ों को दान ना देकर उनको भगा दिया था और बदले में हिजड़ों ने नव दंपति को अभिशाप दिया था, जिसके कारण उनकी कोई संतान नहीं हो रही थी। जो श्रीमान जी हैं दोस्तों, यानी मिस्टर शर्मा जी एक मंत्री हैं और सलीम उनका अंगरक्षक है यानी बॉडीगार्ड है, और सुब्रमण्यम जिसे हम सुब्बू कह रहे हैं वो उनका पुत्र है, यानी वह मिस्टर शर्मा जी का पुत्र है। दोस्तों, नाटक के आरंभ में हमें यह बात का पता चलता है कि नगर में कमला नाम के किसी हिजड़े की हत्या कर दी गई है और अनारकली नामक एक अन्य हिजड़े को इस अपराध में जेल भेज दिया गया है। उसके विरुद्ध कोई ठोस प्रमाण नहीं है और आपसी दुश्मनी और वैमनस्य को अपराध का आधार माना जा रहा है। चंपा जो है वो हेड हिजड़ा है और कमला और अनारकली दोनों उसी के ग्रुप के हिजड़े हैं। उमा राव अपने शोध ग्रंथ के संबंध में अनारकली से मिलना चाहती है ताकि वह उनके प्रति होने वाले हिंसा और कमला की हत्या की वास्तविकता का पता लगा सके।
उस विषय में जब वह अपने पति से यानी सुरेश से प्रार्थना करती है कि वह उसकी अनारकली से भेंट करने की व्यवस्था कर दे तो वह उसको बताता है कि उससे भेंट करने में कोई जानकारी प्राप्त नहीं होगी, क्योंकि सारे ही हिजड़े महान झूठ बोलते हैं। उमा के आग्रह पर सुरेश उसकी अनारकली से कारागार में भेंट की व्यवस्था करा देता है और मन स्वामी को उसके साथ भेज देता है। जेल में अनारकली की बड़ी ही दुर्दशा है और जो दूसरे अपराधी हैं, दूसरे अपराधी उसके साथ यानी अनारकली के साथ अमानवीय व्यवहार कर रहे हैं और उसका यौन शोषण कर रहे हैं, जिसकी ओर संकेत करते हुए अनारकली कहती है कि इन लोगों की सेवा करते करते मेरा मुंह थक गया है। जेल में यथास्थिति न होने पर उमा अपने पति सुरेश से प्रार्थना कर उसकी कार्यालय में भेंट की व्यवस्था करती है, जहां अनारकली उसको बताती है कि उसने कमला की हत्या नहीं की है। कमला की हत्या दूसरे लोगों ने की है जो कि बहुत ही शक्तिशाली हैं और उन तक पहुंचना बहुत ही कठिन काम है। वह उमा से प्रार्थना करती है कि वह किसी प्रकार उसको कारागार से मुक्ति दिलाए, वरना वह वहां मर जाएगी। उमा के द्वारा असमर्थता व्यक्त करने पर वह कहती है कि अगर उसके पास धन हो तो उसको जमानत पर छुड़ाया जा सकता है। अनारकली उमा को चंपा का पता बताती है और कहती है कि अगर वह पर्याप्त धन लेकर चंपा के पास जाए तो वह उसको छुड़ाने की व्यवस्था कर सकती है। इस काम के लिए बीस हजार रुपये की आवश्यकता है और उमा के पास इतनी बड़ी धनराशि नहीं है और वह इस काम के लिए सुरेश यानी अपने पति से धन मांगना नहीं चाहती है। अब वह अपने पिता से बीस हजार रुपये मांगती है और मन स्वामी को लेकर चंपा के निवास स्थान पर पहुंच जाती है। पहले तो चंपा इस विषय पर बात करने से मना करती है और अनारकली को दोषी ठहराती है और वो कहती है कि वह प्रधान हिजड़ा बनना चाहती है और जबकि यह अधिकार उसका है और वह जिसको चाहे प्रधान हिजड़ा बनाए। फिर उसके बाद जब उमा उसे अपनी स्थिति बताती है और उसको आश्वस्त करती है कि वास्तव में वह उसकी सहायता करना चाहती है और अनारकली की जमानत के लिए उसके पास पर्याप्त धनराशि भी लेकर आई हुई है, तो चंपा उसका स्वागत करती है और अनारकली को जमानत पर छुड़वाने का आश्वासन देती है। उमा चंपा को धन दे रही होती है तो बाहर शोर सुनाई पड़ता है।
और इसके साथ ही सलीम नाम का एक हष्ट पुष्ट युवक चंपा के घर में प्रवेश करता है और धमकी भरे स्वर में उससे कमला का संदूक और उसकी चाबी माँगता है। तो जो चंपा है उसकी धमकी में ना आते हुए उससे कहती है कि कमला के सभी आभूषणों और वस्त्रों पर एकमात्र उसका अधिकार है, भले ही यह आभूषण और वस्त्र उसने क्यों ना दिए हों। तो सलीम चंपा को बताता है कि उसने चंपा को कुछ नहीं दिया और ना ही वह उसके आभूषण और वस्त्र लेने आया है, वह तो उसका फोटो लेने आया है। लेकिन चंपा मना कर देती है कि उसके पास कोई फोटो नहीं है। और फिर चंपा उमा राव का परिचय कराते हुए यह कहती है कि यह पुलिस अधीक्षक की पत्नी उमा राव हैं, जो इस समय हमारी अतिथि हैं। और जब सलीम यह सुनता है तो वह भयभीत हो जाता है और वहाँ से खिसक लेता है। तो उमा को संदेह होता है कि कमला की हत्या में सलीम की अवश्य ही कोई भूमिका रही होगी। तभी उसको याद आता है कि अनारकली ने उसको बताया था कि कमला के साथ सलीम के अनैतिक संबंधों के कारण सलीम की पत्नी कमला से जलती थी और तभी कमला को जला दिया था। और फिर उमा चंपा से सलीम के विषय में जानकारी प्राप्त करती है तो चंपा उसे टालने का प्रयास करती है, लेकिन बहुत आग्रह करने पर वह सलीम का पता बता देती है। सलीम मंत्री जी श्रीमान शर्मा का अंगरक्षक है, यानी बॉडीगार्ड है, और वह श्रीमान शर्मा के निवास में लगे क्वार्टर्स में रहता है और सलीम कमला को लेने हर रात आया करता था। तो उमा को यह जानकारी थी कि जो श्रीमान शर्मा जी हैं वो विदेश गए हुए हैं और वह मन स्वामी को लेकर उसके निवास पर पहुँच जाती है। तो सलीम से वहाँ भेंट करती है। तो सलीम उमा को देखकर घबरा जाता है। उमा सलीम की पत्नी के विषय में पूछती है तो पहले वह यह कहता है कि उसकी पत्नी गांव गई हुई है। फिर बाद में वह स्वीकारता है कि वह विवाहित नहीं है और सभी उपस्थित दूसरे लोग सलीम के कमला के साथ अनैतिक संबंधों के कारण उसे घृणा की दृष्टि से देखते हैं और उसे लज्जित करते हैं। उसे अपनी ही जाति की सुंदर महिला मिल सकती थी, फिर भी उसने हिजड़े के साथ अनैतिक संबंध बनाए। अभी उमा और सलीम के मध्य बातचीत चल ही रही थी कि श्रीमान शर्मा जी, जो वास्तव में विदेश नहीं गए थे, वो बाहर निकल कर आते हैं और पूछते हैं कि वे कौन लोग हैं और वह किसकी अनुमति से आए हैं।
तो जब उमा उन्हें अपना परिचय देती है और अपने आने का उद्देश्य बताती है तो वह उमा से अंदर चलने को कहते हैं और वार्ता के मध्य या रहस्य उद्घाटन करते हैं कि उन्हें कुछ दिनों से ऐसा आभास था कि उसके साथ, यानी कि सलीम के साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ है। और वार्ता के मध्य श्रीमान शर्मा जी का पुत्र सुब्रमण्यम, यानी कि सुब्बू, निकल कर आ जाता है। और वो जो शर्मा जी हैं, वो उमा को बताते हैं कि शीघ्र ही उसका विवाह होने वाला है। तो उमा उसको बधाई देती है। तो वह बहुत ही विचित्र व्यवहार करते हुए कहता है कि आ, सभी लोग उससे विवाह की बधाई देते हैं, लेकिन उसको विवाह पसंद नहीं है और वह विवाह नहीं करना चाहता है। तो श्रीमान शर्मा जी सुब्बू को तुरंत घर के अंदर जाने को कहते हैं और उमा को बताते हैं कि विवाह के कार्यक्रम की व्यस्तता के कारण सुब्बू का जो स्वास्थ्य है वो ठीक नहीं है और वो सुब्बू बहुत ज़्यादा थका हुआ है। और फिर उसके बाद वो उमा से आग्रह करते हैं कि विवाह तक वह सलीम की गिरफ्तारी को स्थगित कर दें और आश्वासन देते हैं कि विवाह के उपरांत वह स्वयं उसको यानी सलीम को उनके हवाले कर देंगे। और फिर उमा अपने घर वापस चली जाती है। फिर उसके बाद घर पहुंचकर वह उस सुरेश यानी अपने पति से जब बात कर रही होती है तो बातचीत के दौरान वो कहती है कि अनारकली के साथ उसकी एक और भेंट वह करवा दे। तो सुरेश यानी कि उसका पति उमा का, वो उससे कहता है कि यह अब संभव नहीं है क्योंकि कोई उसको जमानत पर छुड़वा कर ले गया है। तो जब उमा यह बात सुनती है तो बहुत ज़्यादा चकित हो जाती है और फिर वह अपने पति से मतलब सुब्रमण्यम की जो शादी हो रही है सुब्बू की, उसके विवाह के उपहार खरीदने के लिए बाजार जाने का बहाना करके वह सीधी चंपा के घर पहुंचती है। तो जब वो चंपा के घर पहुंचती है उमा, तो चंपा उसे अपने घर के अंदर लेने से मना कर देती है और अनारकली के विषय में अपनी अनभिज्ञता प्रकट करती है। लेकिन जब उमा के द्वारा बहुत आग्रह करने पर जो चंपा होती है वो वहाँ से अनारकली को बुलाती है। तो अनारकली जब आती है दोस्तों, तो अनारकली के चेहरे पर बहुत चोट के निशान हैं और जो उसका हाथ है, एक हाथ पट्टी की सहायता से गर्दन से लटका हुआ है। तो चंपा उसे बताती है कि उन लोगों ने इसकी नाक तोड़ दी है और उसकी यह दुर्दशा कर दी है।
तो उमा के द्वारा उन लोगों के विषय में पूछे जाने पर वह बताती है कि वे बहुत ही शक्तिशाली लोग हैं और उसका पति और जो ससुर हैं, वे भी उन पर हाथ नहीं डाल सकते। तो फिर उमा के द्वारा उस फोटोग्राफ के विषय में पूछे जाने पर जो हिजड़े हैं वो कहते हैं कि वह सुब्रमण्यम यानी कि सुब्बू के विवाह में तो जाएगी ही और वहाँ पर वे उसको फ़ोटो देंगे और इस हत्या के विषय में भी बहुत सी जानकारी उसे प्राप्त होगी। तो दोस्तों, अब सुब्बू के विवाह हो रहा है और नगर की जितनी भी बड़ी बड़ी हस्तियाँ हैं वो सभी वहाँ मौजूद हैं और सुरेश और उमा भी वहाँ मौजूद हैं और जो नौ दंपत्ति हैं वो श्रीमान शर्मा जी के पैर छूते हैं और अग्नि के फेरे लगाते हैं और जो पंडित जी हैं यानी पुजारी जी हैं वो मंत्रों का जाप करते हैं। तो उसी वक्त जो मन स्वामी है, मन स्वामी दौड़ता हुआ वहाँ आता है और उमा को सूचित करता है कि जो हिजड़े हैं वहाँ आ गए हैं। और नाचने गाने के जब उनकी आवाज़ आती है तो उनके नाचने गाने की आवाज़ सुनकर जो श्रीमान शर्मा जी हैं यानी कि जो सुब्बू हैं, सुब्बू के पिताजी जो हैं, वो बहुत ही क्रोधित हो जाते हैं और फिर अपने जो सुरक्षाकर्मी होते हैं अपने सुरक्षाकर्मियों को डांटते हैं कि उन्होंने उनको आने की अंदर आने की कैसे अनुमति दे दी। तो सुरेश जो हैं, सुरेश तुरंत अपने सुरक्षा कर्मियों को बुलाकर लाता है और उन्हें आदेश देता है कि तुरंत इनको बाहर निकाल दें। तो तभी जो उमा है उनको रोकती है और कहती है कि विवाह उत्सव में से हिजड़ों को भगाना दुर्भाग्य की बात होती है। तो श्रीमान शर्मा जी जो हैं वो उससे पूछते हैं कि क्या वह भी ऐसा विश्वास करती है? तो वह उनसे कहती है कि आखिर यह लोग थोड़ा नाच गाएंगे और नवविवाहित दंपति को आशीर्वाद देंगे और कुछ बख्शिश मांगेंगे तो क्या यह उनके लिए बहुत अधिक है? तो जो श्रीमान जी हैं वो उनको नाचने गाने की अनुमति दे देते हैं। लेकिन नाचने गाने से पहले जो हिजड़े लोग हैं दोस्तों, वो जो नवविवाहित कपल है, युगल है, उनको आशीर्वाद देने के लिए बुलाते हैं। तो सुब्बू उनको देखकर बहुत ही बिदक जाता है और दूसरे स्तर पर उसे कमला नाचते हुए दिखाई देती है। तो उसे ऐसा लगता है कि कमला अपनी बाहें फैलाए हुए उसे बुला रही है और तभी चंपा और अनारकली उसको वह चित्र दिखाते हैं जिसमें कमला को सुब्बू के साथ विवाह करते हुए वरमाला डालते हुए दिखाया गया है। और सुब्बू चित्र को देखकर बहुत ही व्याकुल हो जाता है और नवविवाहित जो पत्नी को छोड़कर फ़ोटो लेने के लिए आगे बढ़ता है। तो सुरेश के साथ वह बहुत ही छीना झपटी करके किसी तरह से उसकी जो गन होती है उसे छीनने में सफल हो जाता है और फिर वो अपने गन को लेकर अपने पिता की ओर बढ़ता हुए कहता है कि अपने पिता से कहता है कि उसने कमला की हत्या की है। और जो श्रीमान शर्मा जी हैं, यानी सुब्बू के पिता हैं, वे बहुत उसे समझाते हैं और अपनी गलती को भी वो स्वीकार करते हैं। तो जो सुरेश हैं, सलीम और जो शर्मा जी हैं, वो जो सुब्बू हैं उससे कहते हैं कि गन को नीचे रख दो और उससे मतलब गन को नीचे रखने के लिए बहुत प्रार्थना करते हैं, लेकिन जो सुब्बू होता है वो गन नहीं देता। और फिर वह अपने पिता पर गोली चलाने के बजाय खुद को, स्वयं को गोली मारकर आत्महत्या कर लेता है। और फिर मंच पर से जो चंपा है दोस्तों वो खिसक जाती हैं और जो सुरेश हैं और जो दूसरे लोग हैं वो सुब्बू के शरीर को वहाँ से हटाते हैं। और जो अनारकली है वह कमला और सुब्बू के जो विवाह का चित्र है वो उमा को दिखाते हुए उनको बताती है कि उनका विवाह दूर के एक मंदिर में हुआ था और वह भी उसके साथ उपस्थित थी वहाँ पर। और संभवतः जो पुजारी जी थे वह यह नहीं जानते थे कि जो कमला है वो स्त्री नहीं है। तभी उसने कुछ व्यक्तियों को वहाँ आते हुए देखा था और वे कमला के लिए वहाँ पर आ रहे थे और उसने कमला को वहाँ से भाग जाने को भी कहा। लेकिन श्रीमान शर्मा जी यानी कि सुब्बू के पिताजी एक हिजड़े को अपने घर पर कैसे स्वीकार कर सकते थे, तो उन्होंने कमला को जीवित ही जलवा दिया। और उस वक्त उनको उनके शादी के समय एक फ़ोटो लिया गया था और वही फ़ोटो ये है। तो उमा जो थी, उमा ने उस फ़ोटो को सुरेश को दिखाते हुए कहा कि यह वही फ़ोटो है जिसको श्रीमान शर्मा जी प्राप्त करना चाहते थे। और अंततः उन्होंने प्राप्त तो कर लिया, लेकिन अपने पुत्र के जीवन की कीमत देकर। और फिर अनारकली ने उमा को बताया कि पहले तो उसे भी यह आभास हुआ था कि जो सलीम है वो अपने आनंद के लिए कमला को ले जाता है, लेकिन जब उसे यह पता चला कि जो सुब्बू है वो मतलब कमला से बहुत प्यार करता है, बहुत लिप्त है, तो वह कमला को समझाती है और कमला का जो मुँह है वो भी नोच लेती है और मतलब जिससे वो जो कमला है बहुत ही अगली हो जाए, क्रूप हो जाए और जो सुब्बू है उसे छोड़ दे, भूल जाए। तो इसलिए मैंने उसको कमला का चेहरा भी मतलब नोच लिया था, मुँह नोच लिया था, लेकिन जो सुब्बू है फिर भी उससे प्यार करता था। तो दोस्तों इस तरह से सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि जो सुब्बू है वो कमला से प्यार करता था, उनकी शादी हुई थी मंदिर में और उस वक्त एक फ़ोटो ली गई थी। और जो सुब्बू के पिताजी हैं मिस्टर शर्मा जी, वो नहीं चाहते थे कि कमला आ, मतलब शादी करे, शादी के बारे में लोगों को पता चले कि सुब्बू से शादी हुई है, इसलिए वो कमला को ज़िंदा जलवा देते हैं वहाँ पर। और जो फ़ोटो ली गई थी दोस्तों, उस फ़ोटो को भी वो मिटाना चाहते हैं। तो वो फ़ोटो लेने के लिए वो बार बार अपने जो उनका बॉडीगार्ड है सलीम, उसे चंपा के घर पे भेजते थे, जैसे वो चंपा का जो बक्सा है उन्हें मिल जाए, उसकी चाबी मिल जाए और वो फ़ोटो उन्हें अगर मिल जाए तो वो फ़ोटो को वो मिटा दे, तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कभी कि जो सुब्बू है उसकी कमला के साथ शादी हुई थी। तो जो सुब्बू है, सुब्बू के पिताजी ने ही कमला को जलवा दिया था जिंदा। और फिर उसके बाद दोस्तों अंत में जो अनारकली है वो उमा को एक लॉकेट निकाल कर देती है और कहती है कि यह लॉकेट उसके लिए चंपा ने भेजा है और इसमें एक विशेष मंत्र है और वह इसको पहन ले और ईश्वर उसकी जो गोद है वो संतान से भर देगा। तो उमा बहुत ही भाव विभोर होकर उसे गले लगा लेती है अनारकली को और अनारकली भी उसे अपनी बहन कहकर लिपट जाती है। और उमा जो है दोस्तों कुछ कहना चाहती है, लेकिन जो अनारकली है वो कहती है कि अब तुम जाओ और फिर कभी आना। तो चंपा ने दोस्तों सही कहा था कि इस हत्या के विषय में कोई समाचार किसी प्रकार का समाचार पत्र में नहीं छापा गया और ना ही कोई गिरफ्तारी हुई और इसको सुब्बू के पागलपन में की गई आत्महत्या बताया गया और जो फोटो थी उसको भी नष्ट कर दिया गया। तो इस प्रकार से दोस्तों दो जीवन समाप्त हो गए। फिर उसके बाद उमा कहती है कि अनारकली का आशीर्वाद अब भी उसके साथ है, लेकिन उसने उसको यह नहीं बताया कि उसे संतान के आशीर्वाद की चाहत नहीं है। वह भी मात्र वही चाहती है जो वे हिजड़े चाहते हैं, प्रेम जागृत करना और जीवित रहना। इस तरह से दोस्तों नाटक समाप्त हो जाता है।